हलो प्रेंट्स मैं पायल सिन्हा स्वागत करती हूं आपका इस चैनल पे आज हम बहुत ही सिंपल और कॉमन रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं जी हाँ पालक पनीर की सब्जी इसे बनाया गया है बहुत ही आसान तरीके से जो सब्जियां आसानी से बंजा और स्वादिस्थ हो इससे बड़ी बात क्या होती है तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले हमने यहाँ पानी को गरम किया फिर 300 गराम पालक लिया उसे अच्छी तरह से धो कर इस गरम पानी में डालेंगे लेकिन गरम पानी में डालने से पहले एक चमच चीनी डाल दें वो इसलिए कि इसमें पालक का कलर बना रहता है ये एक मेथड है पालक को हरा रखने के लिए फिर इसे अच्छे से गर्म पानी से निकाल लेंगे और ठंडे पानी से इसे धो देंगे ताकि हमारा पालक ओवर कुप न हो फिर उसी कराही में हमने तेल डाला उसमें डालेंगे एक चमजीरा, हल्दी, लहसन, अद्रक और हरी मिर्च इन सब को थोड़ा चटका लेंगे फिर एक बड़े साइच का प्याज उसे भी रॉफली चॉप करके इसके अंदर डालेंगे और इसे भी हल्का नरम होने तक भूनेंगे जब यह भून जाए तब हम इसमें एक बड़ा टमाटर लेंगे उसे भी रॉफली चॉप करके काटके डाल देंगे और इसे भी भूनेंगे जब तक कि यह थोड़ा सॉफ्ट न हो जाए फिर यहाँ गय सॉफ्ट करेंगे उसके बाद एक मिक्सी जार लेंगे जिसमें ठंडा किया हुआ जो पालक है वो डालेंगे और यह टमाटर प्याज का मिक्स्चर डालेंगे और इन सब को अच्छी तरह से ठंडा कर ले उसके बाद थोड़ा सा पानी डाले फिर इसका फाइन पेस्ट त्यार कर लें और आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका कितना अच्छा कलर आया है और कितने अच्छे से पिस चुका है तो आप इसे साइड में रख दे और दूसरे प्रोसेस की तरफ चलेंगे तो यहाँ हमने उसी कडाही को अच्छे से गर्म कर लिया और इसमें डालेंगे तेल, फिर हम कुछ मसाले एड़ करेंगे तो यहां मसाले डालने से पहले आप आज को धीमी कर दे, नहीं तो आपके मसाले जल सकते हैं फिर हम इसमें एक एक चमच, हल्दी, मिर्चा, धनिया और जीरा पॉर्डर डालेंगे और तेल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे जब यह थोड़े अच्छे से मिक्स हो जाए, तब हम इसमें डालेंगे त्यार किया हुआ पालक का प्यूरी और इसे भी मसालों के साथ अच्छी तरह से भूनेंगे तो इसे मिडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से चलाते हुए भूने विडियो अगर अच्छी लग रही हो तो फ्लीज एक लाइक कर दे और नए है तो सब्सक्राइब कर दे लगभग दो मिनट हो चुके हैं हमने मिडियम फ्लेम पे अच्छे से पालक और मसालों को भून लिया है अब इसमें स्वात के अनुसार नमक डाले और एक चमच गरब मसाला इन सब को भी अच्छे से मिक्स कर ले फिर इसमें और स्वात को बेहतर बनाने के लिए हम डालेंगे मलाई जो की घर के दूद की ही मलाई है आप चाहे तो इसमें क्रीम भी एड़ कर सकते हैं और मलाई डालने के बाद इसे भी अच्छे से मिला ले मिलाने के बाद अब बाड़ी आती है पनीर की तो यहां हमने 200 ग्राम पनीर लिये हैं उसे अपने मन चाहे आकार में काट लिजी और पनीर के साथ मिक्स कर लिजी मैं यहां पर एक बात बोलना चाहूंगी कि पालक को बहुत देर तक नहीं पकाएंगे वरना पालक काले पढ़ने लगते हैं और पूरा ढखकर भी कभी न पकाएंगे आप इसे हाफ इस तरह से ढख दे और इसे अच्छे से थोड़ी देर पकने दे इससे क्या होगा कि पालक का कलर बहुत चेंज नहीं होगा और पालक हमारे हरे हरे दिखेंगे अब आप इसे गैस यहां पे बंद कर दे और इसे गर्मा गर्म सर्व करें इसे आप रोटी पराठा नान किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं यहाँ पे हमने एक पनीर के क्यूप्स को बचा लिया था जिसे हमने उपर से गार्निस कर दिया ताकि दिखने में अच्छा लगे और थोड़ा सा मलाई से इसे डेकोरेट कर दे और यह लीजिए सिंपल सा आसान सा और कमन रेसिपी बनकर त्यार है जो कि बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिस्ट है तो वीडियो कैसी लगी आप इसके बारे में प्लीज प्लीज हमें जरूर रिपलाई करें और पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर दे हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी में तब तक के लिए बाए